Hello friend, welcome to Gyaan plus. Uttar Pradesh police भर्ती 2024। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको UP POLICE में जो आवेदन चल रहा है उसके कुछ आंकड़ों को दर्शाएँगे, क्योंकि पहली बार इतिहास में ऐसा हुआ है कि आवेदन पाँच सॉरी पचास लाख से पार हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, इतिहास में पहली बार उत्तर प्रदेश पुलिस में आवेदन पचास लाख से पार, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था कि किसी उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के लिए आवेदनों की संख्या इतनी मात्रा में बढ़ जाए। अभी और भी बढ़ने की संभावना, जी हाँ दोस्तों, आवेदन अभी भी बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। महिलाओं की अच्छी खासी भागीदारी देखने को मिल रही है इस आवेदन में। तो चलिए इन्हीं महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करते हैं, आपको दिखाते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख पाएंगे, सिपाही भर्ती के लिए साठ हज़ार पदों के लिए पचास लाख आवेदन ऑलरेडी आ चुके हैं। अभी भी दो दिनों का एक एक्स्ट्रा समय जो दिया गया है उसकी काउंटिंग न करते हुए पचास लाख आवेदन आ चुके हैं और वो केवल साठ हज़ार पदों के लिए। अगर बात करें यू UP POLICE भर्ती ने रचा है इतिहास, पहली बार आए हैं इतनी बड़ी संख्या में आवेदन। पंद्रह लाख से अधिक महिलाओं ने भी भरे फॉर्म। तो आप देख पा रहे हैं कि महिलाएं भी बढ़ चढ़कर इस एग्जाम के लिए आवेदन कर रही हैं, क्योंकि पंद्रह लाख से अधिक महिलाओं ने भाग लिया है। तो आप इनका सोच सकते हैं किस प्रकार से इतनी बड़ी बेरोजगारी उत्तर प्रदेश में हो चुकी है कि महिलाएं भी इतनी भारी मात्रा में फॉर्म भर रही हैं। पुरुष तो खैर भरते रहते हैं, लेकिन महिलाओं का इतना ज़्यादा संख्या में फॉर्म भरना अच्छी बात है, क्योंकि वो भी इस मुख्य धारा में आने का प्रयास अच्छे तरीके से पुलिस बन के कर सकते हैं। फिलहाल अगर देखें तो UP POLICE में सिपाही के साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पर होने वाली सीधी भर्ती के लिए पचास लाख से अधिक युवाओं ने आवेदन किया है। इसके साथ ही सबसे बड़ी संख्या में होने वाली सिपाही भर्ती में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की संख्या ने भी इतिहास रच दिया है। खास बात यह है कि सिपाही बनने के लिए पंद्रह लाख महिलाओं ने आवेदन किया है। आरक्षण के मुताबिक करीब बारह हज़ार महिलाओं के सिपाही बनने का मौका मिलेगा। बारह हज़ार, आप समझ सकते हैं, बारह हज़ार जो महिलाएं हैं उनको पंद्रह लाख अभ्यर्थियों में फाइट करना होगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष डीजी रेणुका मिश्रा जी ने बताया कि मंगलवार रात ग्यारह बजे सिपाही भर्ती के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन विंडो को लॉक कर दिया गया। अब बीस जनवरी तक शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन किया जा सकता है। विंडो लॉक करते वक्त पचास लाख चौदह हज़ार नौ सौ चौबीस अभ्यर्थी आवेदन कर चुके थे।
दो सौ तीन पाली में परीक्षा संभव होगी। जी हाँ दोस्तों, जहाँ ये संभावना जताई जा रही थी कि परीक्षा केवल एक पाली में होगी, अब वो परीक्षा एक पाली में न होकर दो से तीन पालियों में परीक्षा कराई जाएगी, यहाँ पे देख सकते हैं। बोर्ड ने भी इस भर्ती में करीब 32 लाख आवेदन की संभावना जताई थी, जिसके बाद पूरे प्रदेश में 18 फरवरी तक लिखित प्रस्ताव जो प्रस्तावित लिखित परीक्षा के लिए पैंसठ सौ से अधिक केंद्र बनाने की तैयारी की गई थी। अब 50 लाख से अधिक आवेदन के बाद दो से तीन पालियों में परीक्षा की योजना बनाई जा रही है। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो पहले से प्लान था उस प्लान को किस प्रकार चेंज कर दे रहे हैं इन आंकड़ों की वजह से, जो कि दर्शाता है कि उत्तर प्रदेश में कितने बेरोजगारी है और खुद नहीं पता उन लोगों को कि जिनकी तैयारी करनी है। पहले तो केवल एक पाली में परीक्षा कराने की जो संभावना जताई जा रही थी, लेकिन अब उम्मीद यही है और ज़्यादा से ज़्यादा यह निश्चित हो चुका है, दो से तीन पालियों में इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। एक पद पर अगर फाइट करने की बात की जाए तो एक पद पर तिरासी उम्मीदवारों की फाइट होने वाली है। सिपाही के एक पद के लिए करीब तिरासी दावेदार हो चुके हैं। आवेदन करने वालों में करीब 35 लाख पुरुष और 15 लाख महिलाएं यहाँ ऑलरेडी पहले ही बता दिया गया। महिला सिपाही एक पद के लिए 125 दावेदार हैं। तो महिला सिपाहियों में जो कंपटीशन है पुरुषों के अपेक्षा थोड़ा सा क्या काफ़ी अधिक है, क्योंकि एक सीट पे 125, वहीं अगर पुरुषों की बात की जाए तो एक सीट पे आप देख सकते हैं तिरासी उम्मीदवारों की बात की जा रही है। तो ये थी पुलिस भर्ती से अपडेट, जो कि ऑलरेडी अब आप 18 को जो एग्ज़ाम था तो केवल 18 को नहीं होने वाला, ऑलरेडी इसमें अब थोड़ा सा समय लग सकता है। जो भर्ती है, जो एग्ज़ाम है, इसका दो से तीन पालियों में कराया जाएगा और वो सभी पालियाँ आयोग द्वारा जल्द ही आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से बता दिया जाएगा किस दिन, किस डेट को और कितने बजे से प्रारंभ की जाएगी। फ़िलहाल अब जो पहले एक पाली थी, एक पाली को हटा के परीक्षा को दो से तीन पालियों में कराई जाने की संभावना है। अगर ऐसे में दो से तीन पालियों में परीक्षा कराई जाती है तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया ज़रूर होगी। जी हाँ दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन वही प्रक्रिया है जिससे काफ़ी अभ्यर्थियों को फ़ायदा, तो काफ़ी अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो इनसे नाराज़ दिखाई देते हैं, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन ऐसी प्रक्रिया ही है जिसमें बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके मार्क्स इतने कम हो जाते हैं कि उनको घाटा ही होता है। तो ऐसे में जो उम्मीद थी कि एक पाली में परीक्षा करा के नॉर्मलाइजेशन कोई प्रक्रिया नहीं होने वाली, तो अब वो नहीं होगा। दो से तीन पालियों में परीक्षा करा के नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया लागू की जाएगी। फिलहाल इससे रिलेटेड कोई नई अपडेट आएगी तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाते रहेंगे। मिलते हैं नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।